माता लच्षमी को सबसे ज़्यादा प्रिय प्रिशाद कौन कौन सा होता है जल्दी बोलो जरा जल्दी से बताओ माता लच्षमी का प्रिय प्रिशाद कौन सा है कोई कहेगा खीर, कोई कहेगा सीरा हलुआ, कोई कहेगा सिंगोडा, कोई कहेगा सीता फल कोई कहेगा फल पर माता लच्चमी के लिए सर्वस्रिष्ट अगर कोई पकवान है माता लच्चमी के लिए अगर सर्वस्रिष्ट यदि कोई भोग है अगर कोई ने किसी दिपावली के दिन अगर लच्चमी जी को शहत का यदि भोग लगाया है तो उसके घर में कभी गरीब बेखी नहीं आ सकती, उन्नति की और बढ़ता है. अब दुनिया के लोग क्या करते हैं? दीपा वली के दिन पकवान बनाते, घुजिया बनाते, चक्की बनाते, बुल्दु बनाते, बाजार से मिठाई लाते, पकवान बनाते, खीर बनाते, हलुआ बनाते, दुनिया का सारा भोग माता लचमी को दीपावली के दिन लगाते हैं पर बहुत कम लोग होते हैं जो लचमी जी को शेहत का भोग लगाते हैं मेरे साथ से तो यहां भी जित्ते बेठे होंगे इसमें भी कुछी होंगे गिने चुने जो लच्छमी जी को शेहत का भोग लगाते है है कोई है शेहत का जो भोग लगाते है लच्छमी जी को लच्छमी को शेहत का भोग लगाते है लच्छमी को शेहत की प्रियता है मधू की प्रियता